The length of a shadow of a person, किसी पर्सन की जो लेंथ है ना Shadow की, वो एक्स मीटर है। तो हमेशा लॉन्ग लेंथ ये सब के लिए थोड़ा सा मैं ये भी श्योर हो जाता हूँ। मैंने कहा यार ग्राउंड लेवल पे ही बनेगी चीज़ें, क्योंकि इसके लिए तो वो हाइट कर रहा होता है या हाई दे रहा होता है। तो the length of a shadow of a person, किसी पर्सन की, कोई हमारा बच्चा, देखो मैं क्यों बोल रहा हूँ ये बार बार, मैं तुम्हें बोर नहीं करना चाहता। Of a person is x metre ना समझ जाए, वो ये ना समझे कि पर्सन की लेंथ एक्स मीटर है। पर्सन स्ट्रेट खड़ा होगा उसकी तो हाइट आएगी, Shadow की लेंथ होगी, पहली बात। दूसरी बात, ये उनके लिए है बस जो सोच रहे हैं कि person is x metre. Subject कौन था? The length of a shadow of a person is x metre. तो घूम फिर के यहीं आना है। मैंने बड़ी ट्रिक देख ली इस क्वेश्चन की, स्टार्टिंग यहाँ से करेगा फिर कहानियां बताएगा। वो पर्सन जिसका नाम अशोक है उसकी परछाई बन रही है। स्टार्टिंग जहां से करी थी वहीं पे आ जाओ, ठीक है ना सर। अब दोबारा मत पढ़ना, चलो ओके नहीं पढ़ रहा। When the angle of elevation of the sun, कोई एक सन है और सन ऊपर होता है, अच्छा हमें तो पता ही नहीं था, सन ऊपर होता है और वो बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स पे ना अपनी लाइट देता है। तुम इलेक्ट्रिक पोल, जब तुम गली में जा रहे होते हो, इलेक्ट्रिक लाइट होती है ना, स्ट्रीट लाइट्स, जब चल रहे होते हो ना तुम लोग, क्योंकि ऑब्जेक्ट हिला, इलेक्ट्रिक पोल वहीं था, पर ऑब्जेक्ट मूव करा तो उसकी Shadow भी मूव करेगी। सन जब मूव करता है ना, ऑब्जेक्ट अगर वहीं भी होता है तो भी ना शेडोज बनती हैं। बेसिकली मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, जो angle of elevation यहाँ होगा वही बाकी ऑब्जेक्ट्स पे भी बनता है, वो ध्यान रखना आप लोग। एट द सेम टाइम, एक ही समय पे ग्राउंड से सन का एंगल, ये देखो सनलाइट जा रही है, समझ रहे हो ना, ये सनलाइट चल रही है, तो ये वाला जो एंगल होगा ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट्स के लिए इक्वल होगा एक ही टाइम पे। एक ही टाइम पे क्यों कह रहे हो? क्योंकि सन की सन मूव करेगा ना तो बेटा फिर तो वो एंगल्स भी अप्स एंड डाउन्स हो जाएंगे। ऐसा क्वेश्चन मैंने देखा था, मैंने इसलिए बता दिया कि दो ट्रायंगल है और angle of elevation इसका बताया तो उसका भी तो वही होगा एट द सेम टाइम बोलेगा वहां पे। When the angle of elevation of the sun, sun का angle of elevation 45 डिग्री होता है तो x मीटर की Shadow बनती है किसी एक पर्सन की, किसी एक पर्सन की। उस पर्सन की आज हमें हाइट नहीं पता, इट्स ओके, इसे हटा सकते हो भाई अब माइंड से। If the length of the shadow increases, अगर जो Shadow की लेंथ है वो इंक्रीज हो जाती है, और तुम्हें एक चीज पे गुस्सा आएगा, मुझे भी आया था, root three minus one metre नहीं है, एक्स है वो।
Shadow इंक्रीज हो गई, if the shadow is increases by किससे हो गई, root three minus one x है बेटा वो, root three minus one x, ठीक है। देखा जाए तो एक्स का root three minus one times, ये कोई नहीं समझता, एक्स का कितना times sir, root three minus one times. मैं क्या करूं, इनका नंबर ही ऐसा है तो, नहीं तो हम ऐसे समझाते बच्चों को कि एक्स का दुगना Shadow चेंज हो गई यानी कि टू एक्स हो गई, एक्स का रूट थ्री माइनस वन, तभी तो आया root three minus one x multiply में, तो इतना चेंज हो गया, ठीक है। क्या कर सकते हैं अगर चेंज हो गया तो, बदल गया ना, ठीक है। अब नेक्स्ट फॉर एग्जांपल अगर आप यहां से ट्राइंगल ड्रॉ करोगे तो वो ये वाला एंगल मांग रहा है। Find the new angle of the elevation of the sun. तो सन का एलिवेट, सन अपनी रोशनी पृथ्वी पे डालता है, ग्राउंड पे डालता है, तो वो ये वाला थीटा वन मांग रहा है। अब सर देखो, सरल शब्दों में अगर बताया जाए, पर्सन की हाइट जो भी होगी इस ट्राइंगल के लिए, वो इस ट्राइंगल के लिए भी यही होगी। There are two triangles, there are two right angle triangle जिनके पी सेम है। क्या बदल गया, बी बदल गया। मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं टेन फोर्टी फाइव लगाऊंगा और फटाफट से, हाँ जी सर ये भी वही आ गया एक्स, ये भी एक्स आ गया। पी अपॉन बी वन होना पड़ेगा पी अपॉन बी को, क्योंकि सामने जो एंगल चल रहा है वो क्या है, वो 45 डिग्री है, जो कि 10 पे ही होता है। टेन थीटा वन कब आएगा, जब आप इसे भी एक्स बनाओगे, तो थीटा कितना आ रहा है, क्योंकि 45 आ रहा है, ठीक है। बेसिकली कुछ ऐसा, तो ये एक्स मिल गया। इसका यूज करूंगा इस वाले ट्राइंगल के लिए, क्योंकि ऐसे एक्स ही है ना। टेन थीटा नहीं पता, मैं न्यू थीटास के बारे में बात कर रहा हूं, यानी कि टेन थीटा वन। बेटा पी कितना आ गया अब एक्स, और बी कितना है सर, बी ना देखो बी कितना है आपकी बार, बेस कितना है सर, एक्स भी है plus root three minus one ये भी है, ठीक है। पता मैंने पिछली बार क्या करा था, वो उन्होंने एम दे रखा है ना, तो मैंने रूट थ्री माइनस वन ही लिखा, भाई हो ही नहीं रहा, फिर सॉल्व रैशनलाइज करता रहा मैं, तो एम नहीं है ये, ये एक्स दे रखा है, है ना, एग्जाम में नहीं होगी गलती। एक्स, एक्स प्लस क्या करना होता है ऐसे में सर, रूट थ्री की एक्स से भी करनी हो, मतलब मल्टीप्लाई करते हो आप, और इसकी से भी करेंगे, ठीक है ना। पेपरों में कैसे पता चलेगा, क्या सॉल्व कर सकते हो, ये सॉल्व कर सकते हो अभी, प्लस का एक्स और माइनस का एक्स कैंसिल हो गया, कुछ ऐसा साउंड हुआ, बताओ क्या होगा ये? सर एक्स से एक्स फिर से कैंसिल होगा, सामने कौन चल रहा था? टेन थीटा वन कह लो, अल्फा कह लो, न्यू एंगल को ना कुछ भी नाम दे सकते हो आप लोग, नो इशू। यार वन बाय रूट थ्री तुम्हें सब पता है कहाँ होता है, तुम बस छुपाते रहते हो बार बार। इसको रूट देखो, देखो इसके आगे के प्रोसेसेस कैसे होते हैं। इसको टेन के टर्म्स में कहना सीखो, क्योंकि सामने भी टेन है, इसे शायद टेन थर्टी डिग्री कहते हैं इसको, ठीक है, ताकि टेन से टेन डिप्लीट हो जाए और न्यू एंगल हमें पता चल जाए थर्टी डिग्री, है ना। ये तरीका होता है। जो बच्चे कहते हैं ना हमसे सर टेन को इधर ले जाएं क्या, ऐसे चला जाएगा टेन। टेन कुछ नहीं होता, टेन के साथ एंगल का मीनिंग होता है। ये जो मल्टीप्लाई में ये डिवाइड में नहीं जाएगा। टेन थीटा पूरा एक सिस्टम बनाता है, बस आगे तो तुम्हें पता चल गया। तो न्यू एंगल कितना आ रहा है सर? थर्टी डिग्री। भाई उसका ध्यान रखना है एडुकार्ट में।